Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 15th of September 2021। तो गाइस आज है तारीख 15 सितंबर 2021 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करेंगे आज के इस वीडियो में हम लोग। सबसे पहले आर्टिकल में हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हाल ही में टू प्लस डायलॉग हुआ है, तो इसके बीच में क्या क्या डिस्कशन हुआ, ये टू प्लस टू मीटिंग क्या होती है और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलने वाली है। यह आर्टिकल आपका GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बाय the way, जो वीडियो है Daily Current Affairs का, ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है और ये वीडियो आपके यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग जितने भी आर्टिकल डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करते हैं, हर एक आर्टिकल को प्रीलिम्स और मेन्स के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करते हैं। उसके बाद आज के हम लोग सेकंड आर्टिकल में बात करेंगे आचार्य विनोबा भावे जी के बारे में। ये क्यों है चर्चा में, इन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण रोल इन्होंने प्ले किया था। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ों को जानने को मिलेगी, एक मूवमेंट है उसके बारे में जानने को मिलेगा। इस टाइप के क्वेश्चन जो है यूपीएससी पहले पूछ चुका है, नाउ इसी वजह से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। आगे हम लोग डिटेल में बात करेंगे। उसके बाद थर्ड आर्टिकल और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये दोनों ही आर्टिकल आपके हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और हिस्ट्री कहाँ पे आती है, जीएस पेपर वन के अंदर। जो दूसरा वाला आर्टिकल है यहाँ पे चर्चा हो रही है बैटल ऑफ सारीगढ़ी के बारे में। तो ये सारीगढ़ी का बैटल क्या था इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। पूरा का पूरा कंप्लीट बैटल यहाँ पर हम लोग समझेंगे क्या हुआ था एग्जैक्टली, क्या कारण था इसके पीछे का। और यहाँ पर जो इक्कीस सिख थे वो लोग यहाँ पर दस हज़ार अफगानियों के ऊपर भारी पड़ गए, तो इसके बारे में हम लोग काफ़ी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। उसके बाद एक आर्टिकल पुराना है लेकिन इंपॉर्टेंट है, दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को लेकर यहाँ पे एक आर्टिकल आया था। तो भारत के अंदर पहला डुगोंग कंजर्वेशन रिवर्स रिजर्व ओपन हुआ है, तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। दुगोंग ये कौन सा एनिमल है, कौन से स्टेट का स्टेट एनिमल है, इसके क्या फीचर्स हैं, आईयूसीएन स्टेटस क्या है, और ये जो कंजर्वेशन रिजर्व होगा इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई, इसका क्या इंपॉर्टेंस होगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हम डिस्कशन करेंगे स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण के बारे में। यहाँ पर जो ओपन डेफिकेशन है उसको एक तरीके से ओपन डेफिकेशन फ्री हम लोग अपने कंट्री को बना रहे हैं, खुले में शौच ना हो, उस चीज़ के ऊपर फोकस किया जा रहा है, तो इसको लेकर हम लोग डिस्कशन करेंगे। Then उसके बाद एक आर्टिकल है मैं डिजिटल थ्री पॉइंट जीरो कर कर, तो यहाँ पे हम बात करेंगे क्यों है ये चर्चा में। यहाँ पर जो स्ट्रीट वेंडर होते हैं उनके ऊपर फोकस किया जाएगा ताकि वो लोग भी एक तरीके से जो यहाँ पे ट्रांजैक्शन हो रहा है वो फ़ोन पे, पेटीएम, इनके थ्रू यहाँ पे ट्रांजैक्शन करें, रिसीव करें, पेमेंट करें। तो डिजिटलाइज करने की बात करी गई है इंडिया को, उसमें हम लोग डिस्कशन करेंगे। At the last important article है, आज के टाइम पर दुनिया भर में कंटेनर शॉर्टेज की दिक्कत देखने को मिली है। अब ये जो कंटेनर शॉर्टेज हुआ है तो यहाँ पर इसकी वजह से इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, प्लस ग्लोबल इंपैक्ट क्या है, दुनिया भर में क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, इसके पीछे का कारण क्या है, ये सारी चीज़ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल इकोनॉमी और इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बढ़ते हैं आगे।
आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय the way, दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ तक पहुंच गए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आप वीडियो को लाइक करते हो बहुत सपोर्ट मिलता है, बहुत मोटिवेशन मिलता है, प्लस वीडियो बहुत सारे लोगों तक रीच भी होता है, तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पर हम लोग वन के लाइक का टारगेट रख रहे हैं आज की वीडियो का। ओके, नाउ अब फटाफट एक बार रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग अपने वीडियो में क्या करते हैं, एकदम पूरा कंपाइलेशन लेकर चलते हैं। जैसे कि आज के जो करंट इश्यूज होंगे उसको तो डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ जो हमने कल डिस्कस किया था, येस्टरडे में डिस्कस किया था, उसका भी एक रिवीजन लेंगे। तो कल हमने क्या क्या डिस्कशन किया था, हमने डिटेल में बात करी थी लूनार साइंस वर्कशॉप 2021 के बारे में। बेसिकली आर्टिकल था कि इसरो का जो चंद्रयान टू वाला मिशन था, बाय the way आपको बताना ही है चंद्रयान टू मिशन कब लॉन्च हुआ था, पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर चंद्रयान टू मिशन लॉन्च किया गया था और आपको मालूम होगा वो फेल हो चुका था। जो लैंडर है उसका वो सही से लैंड नहीं कर पाया था, उसकी सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी, उसकी वजह से कनेक्शन टूट गया था। लेकिन जो ऑर्बिटर हमने भेजा था वो काम कर रहा है, वो मून के इर्द गिर्द घूम रहा है। तो क्या हुआ, उस ऑर्बिटर ने हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है जो कि मून पर हम लोगों को कुछ नई नई चीज़ें मिली हैं, और आप कह सकते हो इसरो ने वही सारी इन्फॉर्मेशन बाहर निकाली। तो आप लोगों को बताना है कि क्या क्या डिटेक्ट किया गया है। तो ये हमने कल डिटेल में डिस्कस किया था कि जो ऑर्बिटर है उसने बहुत सारी चीज़ों को डिटेक्ट किया है मून के ऊपर। तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर इसके बारे में टाइप करना, आपको ये एक तरीके से रिवाइज हो जाएगा। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में कल हमने डिस्कशन किया था कि आज के टाइम पर भारत फोकस कर रहा है मीथानॉल इकोनॉमी के ऊपर। क्या है देखो, मीथानॉल का प्रोडक्शन अगर हम करेंगे तो इसका हम लोग एज अ फ्यूल इस्तेमाल कर सकते हैं, एज अ एनर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं, एज अ पावर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, हम लोग मीथानॉल के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगे। प्लस जो है हमारा जो क्रूड ऑयल वगैरह आज के टाइम पर हम लोग जो पेट्रोल क्रूड ऑयल दूसरी कंट्री से परचेज करते हैं वो डिपेंडेंसी हमारी कम हो जाएगी। हम लोग अपने कंट्री के अंदर खुद मीथानॉल का प्रोड्यूस करते हुए नजर आएंगे। अब देखो जो मीथेनॉल का प्रोडक्शन है वो बेसिकली नेचुरल गैस से होता है दूसरी कंट्रीज के अंदर, ठीक है। अब क्या है, नेचुरल गैस से होता है, लेकिन इंडिया के अंदर नेचुरल गैस तो है नहीं। इंडिया के मतलब नेचुरल गैस है लेकिन बहुत ज़्यादा कम है, बहुत कम रिजर्व्स नेचुरल गैस के भारत के अंदर पाए जाएंगे। तो इसको देखते हुए यहाँ पे बोला गया कोयला तो बहुत भरपूर पड़ा है, इंडिया के अंदर कोयला भरपूर मात्रा में है, तो हम लोग उस कोयले का इस्तेमाल करके मीथेनॉल का प्रोडक्शन करेंगे और मीथेनॉल प्रोड्यूस करने के बाद हम लोग जो दूसरी कंट्रीज के ऊपर ऑयल डिपेंडेंसी है उसको कम करेंगे, प्लस पावर को जनरेट करेंगे, फ्यूल एज अ फ्यूल इस्तेमाल करेंगे और भी वेरियस चीज़ों के अंदर मीथेनॉल का इस्तेमाल किया जाएगा। उसके बाद कल हमने डिस्कशन किया था तीन डायनासोर स्पीशी की जो है तीन डायनासोर की प्रजातियां हैं, उनका फुटप्रिंट पाया गया है। नीचे कमेंट सेक्शन बताना वो तीन प्रजातियां कौन सी हैं, बड़े खतरनाक नाम थे। और उसके बाद यहाँ पे ये भी बताना ये जो प्रजातियां ये कहाँ पर पाई गई हैं, कौन से स्टेट में, उस स्टेट में कौन सी जगह पर पाई गई हैं, ये भी नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
उसके बाद हमने डिस्कशन किया था एनसीएलटी के बारे में, ठीक है, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के बारे में डिस्कशन किया था, ट्रिब्यूनल के बारे में डिस्कशन किया था कि जो आज के टाइम पर एक तरीके से आप कह सकते हो जो एनसीएलटी है इसके अंदर अभी बहुत सारे लोगों को अपॉइंट किया गया है, लगभग इकतीस मेंबर्स को अपॉइंट किया गया है। ये क्या करता है, ये कंपनी से रिलेटेड जो भी केसेस होते हैं, इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी का केसेस होते हैं, उन केसेस को यहाँ पर ये एनसीएलटी देखता है। इसमें हमने डिस्कशन किया था ट्रिब्यूनल के बारे में। क्या आप लोग मुझे बता सकते हो ट्रिब्यूनल क्या होता है, ट्रिब्यूनल का क्या यूज़ है, ठीक है, यहाँ पर ट्रिब्यूनल का क्या एग्जैक्टली यूज़ है, इससे क्या फ़ायदा होगा हमें, ये नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। उसके बाद हमने डिस्कशन किया था लेबनान के बारे में। लेबनान एक ऐसी कंट्री है जहां पर बहुत बुरी हालत हो चुकी है, जहां पर पिछले साल एक बेरूत एक्सप्लोजन हुआ था। उस एक्सप्लोजन के बाद यहां की इकोनॉमी डाउन हो चुकी है, पैसा यहां का जो रिजर्व है वो 90% से डाउन हो चुका है। लोग जो है यहाँ पर लगभग आप कह सकते हो आधे से ज़्यादा लोग पॉवर्टी के चपेट में आ चुके हैं, लोग क्राइसिस में हैं, लोग यहाँ पर प्रोटेस्ट करते हुए नजर आएंगे, कोविड नाइन्टीन से बुरा हाल है। तो ये सारी चीज़ें लेबनान के अंदर देखने को मिल रही है। तो लेबनान को आप जाकर मैप में निहार भी सकते हो कि लेबनान कहाँ पर है, या आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर, करवाएगा। ओके, तो उसके बाद ये जो लास्ट वाला आर्टिकल ये हमने पहले डिस्कस कर लिया था, इसका हमने कल भी रिवीजन कर लिया था, ठीक है। नाउ बढ़ेंगे आगे, स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। जो आज का सबसे पहला आर्टिकल होने वाला है वो होगा इंटरनेशनल न्यूज़ के पर्सपेक्टिव से, और इंटरनेशनल रिलेशंस स्टैंड करता है जीएस पेपर टू के अंदर, तो इसके बारे में ध्यान रखना। इस आर्टिकल में चर्चा हो रही है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की पहली टू प्लस टू डायलॉग के बारे में। तो ये क्या है इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। तो न्यूज़ में क्यों है आप देख पाओगे Indian Express का आर्टिकल है, क्योंकि हाल ही में दोनों के बीच में दस सेप्टेम्बर से लेकर बारह सेप्टेम्बर के बीच में यहाँ पर ये टू प्लस टू डायलॉग वाली ये मीटिंग हुई है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये टू प्लस टू मीटिंग क्या होती है। देखो टू प्लस टू में मतलब क्या है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इन दोनों के बीच में मीटिंग हुई तो दो मिनिस्टर कहाँ के होंगे, इंडिया के होंगे, और दो मिनिस्टर होंगे ऑस्ट्रेलिया के। इसको इसी वजह से इसको टू प्लस टू बोला गया है। लेकिन यहाँ पर डिफरेंस यह है कि दो मिनिस्टर कौन कौन से होंगे, तो दो मिनिस्टर में एक होंगे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और दूसरे होंगे डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है। उधर से भी कौन होगा, एक होंगे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और दूसरे होंगे डिफेंस मिनिस्टर। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये दो इधर से होगा, ये दो इधर से होगा, इस वजह से इसको टू प्लस टू मीटिंग बोला जाता है। यहाँ पर आप लोग ये पिक्चर देख पा रहे होंगे, ये इधर के एक्सटर्नल, हमारे भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, इधर यहाँ पर डिफेंस मिनिस्टर, और उसी प्रकार से यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया के आपको देखने को मिल जाएंगे। ये पिक्चर यहाँ पर निकल कर आई है इस बार की। अब हम बात करते हैं क्या क्या डिस्कशन किया गया इस मीटिंग के अंदर। सबसे पहले मैं आपको मैप में भी ऑस्ट्रेलिया को दिखा देता हूं। तो यहां पर आप देख पाओगे ये है हमारा महान भारत, और इंडिया के कंपैरिजन में आप देख पाओगे ऑस्ट्रेलिया आपको नीचे की साइड यहां पर ये नजर आने वाला है। इसके पास पपुआ न्यू गिनिया है, इधर कोरल सी पड़ता है, इधर इंडियन ओशन है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इसके ऊपर एक फोकस रख सकते हो। अगर एग्जैक्टली हम थोड़ा सा जूम करके देखें तो ऑस्ट्रेलिया को जिस प्रकार से देखने को मिलेगा, क्या आप लोग मुझे बता सकते हो ऑस्ट्रेलिया के अंदर कौन सी करेंसी का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना। नाउ अब हम बात करेंगे इस मीटिंग के अंदर क्या क्या डिस्कशन किया गया, किस किस चीज़ के ऊपर फोकस रखा गया। सबसे पहली बार फोकस किया गया इंडो पैसिफिक रीजन के बारे में। यहाँ पे आप देख पाओगे यह है इंडियन ओशन, इधर आपको पैसिफिक ओशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर बात करी गई है इस वाले रीजन की। तो इस वाले रीजन में दोनों कंट्रीज मिलकर यानी कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया मिलकर यहाँ पर इस पोले एरिया के अंदर काम करेंगे साथ में मिलकर। ठीक है, आप कह सकते हो इनका मेन फोकस यह है कि इंडो पैसिफिक वाले रीजन को बिल्कुल फ्री बनाया जाए, यहाँ पर किसी कंट्री का कोई दबदबा ना हो, बिल्कुल ये एरिया फ्री रहे और जितने भी यहाँ पर इंडो पैसिफिक के अंदर बहुत सारी कंट्रीज है उनको सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए। और उसी वजह से आपको मालूम होगा एक क्वाड का फॉर्म भी हुआ है और क्वाड क्या है, ये है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, जिसके अंदर चार कंट्रीज है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए। ठीक है, आपको मालूम होगा ये चार कंट्रीज आती हैं, इनका मेन फोकस भी यहाँ पर इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर रहता है। तो दोनों कंट्रीज ने मिलकर अभी डिस्कशन किया कि अपना जो भी ये कोऑपरेशन है वो इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर और ज़्यादा एक्सपेंड करने वाले हैं। देन उसके बाद दूसरा यहाँ पर दोनों कंट्री का फोकस रहा है ट्रेड को लेकर कि व्यापार को लेकर यहाँ पर फोकस करेंगे सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव के ऊपर। जो सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव है इसको लॉन्च किया गया था, ये ट्रायो के नाम से जाना जाता था। ठीक है, ट्रायो यहाँ पे आप कह सकते हो कि जैसे कि यहाँ पर बोला गया इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच में यहाँ पर ये इनिशिएटिव लाया गया था, जहाँ पर ये लोग अपने ट्रेड रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत करते हुए नजर आएंगे। तो ट्रेड को लेकर यहाँ पर चर्चा हुई। देन उसके बाद दोनों कंट्रीज ने मिलकर फोकस किया है कि ये आपस में जो दोनों के रिलेशंस है उसको बरकरार रखने के लिए अपना मोमेंटम जारी रखेंगे। मतलब कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने डिसाइड करा है ये लोग मिलते रहेंगे हर दो साल में। ठीक है, आप कह सकते हो वंस एवरी टू ईयर्स। ठीक है, एक बार हर दो साल में एक बार तो यहाँ पर दोनों कंट्रीज मिलने वाली हैं, ताकि जो अपना मोमेंटम है, अपनी रिलेशनशिप है उसको आगे मेंटेन करके रख सकें। उसके बाद दोनों कंट्रीज ने मिलकर अफगानिस्तान को लेकर यहाँ पे जो क्राइसिस चल रहे हैं उसके बारे में डिस्कशन किया। तो अफगानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर आपको मालूम है तालिबान ने टेक ओवर कर लिया है और उसको लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इंडिया ने यहाँ पर आप कह सकते हो अभी आपको मालूम होगा जब इंडिया के पास अगस्त के महीने की UNSC United Nation Security Council की प्रेसिडेंसी थी, तो यूएनएससी में इंडिया ने रिजोल्यूशन 2593 को अडॉप्ट किया था। यहाँ पर इंडिया ने कहा अफगानिस्तान से कि देखो आपको अपने टेरिटरी के अंदर टेररिज्म को एक्सपेंड होने नहीं देना है, तो इस चीज़ को भी जो ऑस्ट्रेलिया है वो पूरी तरह से सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा। ठीक है, तो ये चीज़ के ऊपर फोकस रखना है, मतलब कि इन इन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में बातचीत हुई। देन उसके बाद इंडिया ऑस्ट्रेलिया और किसके ऊपर फोकस रखा, काउंटर टेररिज्म के ऊपर। जो आतंकवाद है उससे दोनों कंट्रीज मिलकर आपस में लड़ेंगी, दोनों आपस में खड़ी होंगी, दोनों यहाँ पर अपने रिलेशंस को एक्सपेंड करेंगी इस सेक्टर के अंदर। उसके बाद दोनों कंट्रीज ने अपने बायलैटरल रिलेशनशिप को और ज़्यादा मजबूत करने की यहाँ पे बातचीत करी। इन्होंने डिस्कस किया है अपने जो रिलेशनशिप है, चाहे वो बायलैटरल व्यापार को लेकर हो, वैक्सीन को लेकर हो, या डिफेंस प्रोडक्शन को लेकर हो, या मैरीटाइम सिक्योरिटी को हो, कम्युनिटी लिंक हो, साइबर क्लाइमेट कोऑपरेशन हो, इन सभी सेक्टर के अंदर दोनों के रिलेशंस हमेशा ऊपर की साइड यानी स्ट्रेंथन रहने वाले हैं। देन उसके बाद दोनों ने डिस्कशन किया कि ये लोग कोविड नाइन्टीन को लेकर कोऑपरेशन करेंगे, मतलब कि जो कोरोना वायरस है उसकी जो वैक्सीन्स वगैरह है उसको डिलीवर करना, वैक्सीन्स को अच्छे से मैनेज करना, वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग करना। तो ये जो एग्रीमेंट है यहाँ पर एक तरीके से दोनों कंट्रीज को कोऑपरेट करवाता है कि ये दोनों वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग करेंगी।
Under the Quad framework. Plus यहाँ पर डिलीवर करेंगी हाई क्वालिटी वैक्सीन्स को इंडो पैसिफिक पार्टनर्स में, मतलब इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर जो भी कंट्रीज होंगी उनको भी यहाँ पर वैक्सीन्स वगैरह प्रोवाइड करवाई जाएंगी। साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो कि और भी ज़्यादा जो रिसर्चेस वगैरह हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर वो रिसर्चेस चलाई जाएंगी, दोनों कंट्रीज मिलकर आपस में ये करने वाली है, इसके ऊपर यहाँ पर फोकस रखा गया है। ओके, then उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बातचीत करी गई डिफेंस रिलेशनशिप को लेकर। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में अगर हम लोग बात करें तो दोनों के बीच में जो डिफेंस रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे रहे हैं। प्लस यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने अभी भारत को इन्वाइट किया तालिस्मान साबरे एक्सरसाइजेस के अंदर, तो यहाँ पर आप कह सकते हो अभी इंडिया को इन्वाइट भी करा गया है। प्लस दोनों के जो रिलेशनशिप है डिफेंस को लेकर वो काफ़ी अच्छे हैं। मैं भी आपको बताऊंगा, अगर हम डिफेंस रिलेशनशिप की बात करें इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की, तो दोनों के बीच में बहुत सारे अभ्यास होते हैं। बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज होती है जिसका नाम दिया गया ओसिंडेक्स, जो कि हाल ही में हुई थी और हमने डिस्कशन भी किया था। उसके बाद इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक और अभ्यास होता है एक्स ऑस्ट्रा हिंद, ये बायलेटरल एक्सरसाइज होती है आर्मी के बीच में। उसके बाद एक होती है एक्स पिच ब्लैक, ये होती है आप कह सकते हो एयर कॉम्बैट ट्रेनिंग एक्सरसाइज। उसके बाद होती है एक मालाबार एक्सरसाइज, मालाबार एक्सरसाइज के अंदर आप कह सकते हो जो क्वाड कंट्रीज हैं वो सब मिलकर फोकस करती हैं, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो ये दोनों कंट्रीज जो है इन्होंने मिलकर साइन कर रखा है म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट। उसके बाद जो दोनों के जियोपॉलिटिकल रिलेशंस है उसके बारे में अगर हम डिस्कशन करें तो देखो चाइना को टैकल किया जा रहा है। चाइना बहुत ज़्यादा, चाइना के जो रिलेशंस है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ काफ़ी हद तक खराब हैं, ठीक है। साउथ चाइना सी के अंदर चाइना जो है अपना पूरा एग्रेशन दिखाता है, तो साउथ चाइना सी के अंदर एग्रेशन दिखाता है, प्लस पूरे वर्ल्ड पर आप कह सकते हो यहाँ पर ये पूरे दुनिया के लिए काफ़ी हद तक चिंता वाली बात है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए क्वाड का फॉर्मेशन हुआ था, क्वाड को बनाया गया था। और क्वाड के अंदर कौन कौन सी चार कंट्रीज है मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए। उसके बाद इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के और रिलेशंस के बारे में डिस्कशन करें तो दोनों के बीच में मल्टीलेटरल कोऑपरेशन है। मल्टीलेटरल कोऑपरेशन का मतलब जो दोनों मेंबर्स हैं क्वाड के, ठीक है, आप कह सकते हो दोनों ही मेंबर किसके हैं, क्वाड के मेंबर हैं, साथ साथ कॉमनवेल्थ के दोनों मेंबर हैं। उसके बाद इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के दोनों मेंबर हैं, आसियान रीजनल फोरम के दोनों मेंबर हैं। तो ये दोनों कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करती हैं बहुत सारे एरियाज के अंदर, तो आपको इसके बारे में एक थोड़ा सा आइडिया रखना है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल जीएस पेपर वन हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। हिस्ट्री आपका जीएस पेपर वन के अंदर ही आता है। यहाँ पर डिस्कशन किया गया एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में जिनका नाम है आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। यहाँ पे इनका, इनके नाम से एक आंदोलन काफ़ी ज़्यादा फेमस है, भूदान आंदोलन, ठीक है। भूदान आंदोलन क्या है, लैंड गिफ्ट, ये मूवमेंट क्या है, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आर्टिकल चर्चा में क्यों है कि यहाँ पे आप देख पाओगे न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली क्या हुआ है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने श्रद्धांजलि दी आचार्य विनोबा भावे जी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। तो अभी यहाँ पर इनकी बर्थ एनिवर्सरी पूरी हुई है। आर्टिकल आप देख सकते हो पीआईबी का है और PIB one of the most important source है क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट डायरेक्टली डेटा को पब्लिश करती है।
देखो अब यहाँ पे क्या बोला गया, पहले मैं आपको इनके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ, फिर उसके बाद आगे डिस्कशन करेंगे। जो यहाँ पर विनोद आचार्य भावे जी हैं, इनका जन्म हुआ था 11 सितंबर 1895 में, कहाँ पर? गगोड़े बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो कि महाराष्ट्र के अंदर है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया ये एक एल्डेस्ट सन थे नरहरि शंभू राव जी के एंड रुक्मिणी देवी के, और इनकी जो मदर थी वो उनको उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया इनको। इनकी मदर ने यहाँ पर आप कह सकते हो इंस्पायर किया इनको कि ये गीता को पढ़ें, तो इन्होंने यहाँ पर गीता को भी पढ़ा। देन उसके बाद यहाँ पे जो इनकी ब्रीफ प्रोफाइल है उसके बारे में अगर हम बात करें तो इंडिया के एक सबसे जाने माने सोशल रिफॉर्मर हैं जो कि बहुत ज़्यादा फॉलो करते थे महात्मा गांधी जी को। ठीक है, महात्मा गांधी जी को पूरी तरह से फॉलो करते थे, उनके रास्ता को बिल्कुल पूरी तरह से फॉलो करते थे। तो आप यहाँ पर एक आइडिया रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जो ये विनोबा भावे जी हैं, ये फाउंडर थे भूदान योजना के, जिसको लैंड गिफ्ट मूवमेंट बोला गया। तो लैंड को गिफ्ट करा गया बहुत सारे हरिजन्स को, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है, मैं अभी आपको बताऊंगा। तो जैसे मैंने बोला कि यहाँ पर जो ये भावे जी हैं, ये गांधी जी को पूरी तरह से फॉलो करते थे, तो इनका एसोसिएशन गांधी जी के साथ बहुत ज़्यादा था। ये अट्रैक्टेड थे महात्मा गांधी जी को, महात्मा गांधी जी की जो आइडियोलॉजी थी, उनके जो प्रिंसिपल्स थे, उनके जो सिद्धांत थे, उनके टुवर्ड्स यहाँ पे अट्रैक्टेड थे, काफ़ी हद तक इनको फॉलो करते थे और गांधी जी को अपने गुरु की तरह यहाँ पर ये समझते थे, चाहे वो पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू हो, चाहे वो स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू हो, दोनों की पर्सपेक्टिव से अपने गुरु समझते थे। साथ ही साथ आप कह सकते हो इन्होंने अपना हाई स्कूल की स्टडीज़ त्यागी 1960 में, और फिर उसके बाद गांधी आश्रम ज्वाइन किया, कहाँ पर? साबरमती के अंदर। गांधी जी की टीचिंग से यहाँ पर बहुत कुछ सीखा और आप कह सकते हो काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट करा भावे जी ने अपने अंदर। फिर उसके बाद आप कह सकते हो कि जो फ्रीडम स्ट्रगल है, ठीक है, फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर भी यहाँ पर इनका बहुत बड़ा रोल रहा, क्योंकि हमने अभी डिस्कस किया कि ये सोशल रिफॉर्मर भी रह चुके हैं, तो उन्होंने बहुत सारे प्रोग्राम्स के अंदर पार्ट लिया। जो नॉन कोऑपरेशन वाला प्रोग्राम था उसके अंदर भी इन्होंने हिस्सा लिया। स्पेशली यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो स्वदेशी मूवमेंट था, स्वदेशी मूवमेंट आपको मालूम होगा डिटेल में, हमने अभी कुछ दिन पहले भी डिस्कस किया था, एक और पर्सनैलिटी के रिगार्डिंग यहाँ पे चर्चा में था। जो स्वदेशी मूवमेंट था वो इसलिए लाया गया ताकि जो हम लोग अंग्रेज़ों के प्रोडक्ट थे उनका बहिष्कार सकें, अंग्रेज बहिष्कार कर सकें, अंग्रेज़ों का प्रोडक्ट ना खरीद के हम लोग अपने कंट्री का प्रोडक्ट का यूज़ कर सकें। तो यहाँ पर आप कह सकते हो स्वदेशी मूवमेंट को, स्वदेशी गुड्स को यहाँ पर काफ़ी हद तक प्रमोट करा गया भावे जी के द्वारा। उसके बाद 1940 में यहाँ पर इन्होंने डिसाइड किया कि ये एक तरीके से इनको चूज़ करा गया, इनको चुना गया पहले इंडिविजुअल सत्याग्रही के तौर पर, ठीक है, अगेंस्ट द ब्रिटिश राज। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद इनको जेल में डाला गया। देखो बहुत बार यहाँ पर इनको जेल में डाला गया है नाइनटीन ट्वेंटीज़, नाइनटीन थर्टीज़ के आसपास, और बहुत समय तक यहाँ पर ये जेल में भी रहे हैं। इनको एक टाइटल मिल चुका था आचार्य जी को, आप कह सकते हो कि यहाँ पर he was given the honour honorific title Acharya teacher, यहाँ पर एक टीचर का टाइटल इनको मिल चुका था। उसके बाद भूदान मूवमेंट के फाउंडर थे ये। भूदान मूवमेंट किस प्रकार से चलाया गया, तो अगर हम बात करें 1951 वन साल की बात है जो हरिजन्स हुआ करते थे। हरिजन कहाँ के हुआ करते थे? तेलंगाना का एक गांव था पोचमपल्ली गांव, ठीक है। तो यहाँ के बहुत सारे हरिजन्स थे। उन्होंने क्या करा, विनोद भावे जी से रिक्वेस्ट करी, इनसे रिक्वेस्ट कर कर बोला कि हमें 80 एकड़ तक लगभग यहाँ पर ज़मीन की ज़रूरत है, तभी हम लोग अपनी लिविंग्स को बनाना पड़े बना पाएंगे, आगे जीवन व्यतीत कर पाएंगे। तो विनोबा भावे जी ने क्या करा, जो विलेज के बहुत सारे लैंडलॉर्ड्स थे उनके पास गए, उनसे बातचीत करी। उन्होंने बोला कि देखो हरिजन्स को बचाना चाहिए। तो यहाँ पर क्या हुआ, लैंडलॉर्ड्स ने बातें सुनने के बाद क्या करा, जो रिक्वायर्ड लैंड थी उसको ऑफर किया, रिक्वायर्ड लैंड दिया गया। तो इस इंसिडेंट को बोला गया, देखो ये एक इंसिडेंट ना एक नया चैप्टर की तरह हमारे इतिहास के अंदर खुल गया। यहाँ पर नॉन वायलेंस यानी अहिंसा की तरह से यहाँ पर चीज़ें चलाई गई और यहाँ पर शांतिपूर्वक क्या करा गया, आप कह सकते हो कि ये बिगिनिंग हो चुकी थी भूदान की, gift of the land movement यहाँ पे चालू हो चुका था। बहुत सारे जो यहाँ पर हरिजन्स थे उनको गिफ्ट किया गया ये लैंड। ओके, जो ये मूवमेंट था ये लगभग तेरह साल तक चलता रहा। और जो ये विनोबा जी थे यहाँ पर ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि कंट्री काफ़ी हद तक इन्होंने टूर करी और बहुत सारा डिस्टेंस इन्होंने ट्रैवल करा। साथ ही साथ इन्होंने कलेक्ट करी बहुत सारी ज़मीन, लगभग 4.4 मिलियन एकड़ ऑफ ज़मीन को कलेक्ट किया और उसको यहाँ पर जो गरीब लैंडलेस फार्मर्स थे 1.3 मिलियन फार्मर्स को यहाँ पर ये ज़मीन दी। तो ऐसा आप कह सकते हो उनको यहाँ पर जीवन व्यतीत करने का एक सहारा दिया गया इनके द्वारा। ये कुछ चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी। उसके बाद इनके थ्रू बहुत सारा रिलीजियस वर्क किया गया है, जैसे कि 1923 में इन्होंने महाराष्ट्र धर्मा लेकर आए, ठीक है, महाराष्ट्र धर्म लेकर आए, अ मंथली इन मराठी करके यहाँ पर एक चीज़ थी। उसके बाद इन्होंने सेटअप करा नंबर ऑफ आश्रम्स को यहाँ पर इन्होंने सेटअप किया है ताकि एक सिंपल वे ऑफ लाइफ को प्रमोट कर सके लोगों के अंदर। देन उसके बाद इन्होंने ब्रह्मा विद्या मंदिर को एस्टेब्लिश करा 1959 में। और साथ ही साथ आप कह सकते हो कि यहाँ पर एक इन्होंने स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया काउ स्लॉटर को लेकर, यानी कि काउ की काउ को जो मारा जाता था वो नहीं करा जाएगा। तो एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया यहाँ पर कि काउ स्लॉटरिंग ना देखने को मिले, इसके ऊपर यहाँ पर फोकस किया गया, इसको बैन किया गया। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिली हैं। ओके, देन उसके बाद लिटरेरी वर्क की बात करें तो इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है। इन, इनकी इंपॉर्टेंट किताबें हैं जैसे कि स्वराज्य शास्त्र किताब है, उसके बाद गीता प्रवचने, उसके बाद तीसरी शक्ति द थर्ड पावर जिसको बोलते हैं, और भी बहुत सारी किताबें लेकिन ये तीन मोस्ट पॉपुलर हैं। उसके बाद इनकी डेथ हो चुकी थी 1982 में वारदा महाराष्ट्र के अंदर। बहुत सारे अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है। तो विनोबा भावे जी के यहाँ पर अगर हम बात करें तो पहले इंटरनेशनल फिगर हैं जिनको रामन मागसेसे अवार्ड दिया गया था 1958 में। इनको अवार्ड दिया गया, भारत रत्न अवार्ड दिया गया 1983 में। तो आप कह सकते हो बहुत सारे अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया है। नाउ बढ़ेंगे आगे, अगला आर्टिकल भी आपका हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है और हिस्ट्री आता है जीएस पेपर वन के अंदर। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनना। यहाँ पे हम लोग बैटल ऑफ सारागढ़ी के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि एक केसरी मूवी बनी थी, वो भी यहाँ पर इसी के ऊपर बनी थी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक ओरिजिनल स्टोरी के बारे में डिस्कशन करेंगे क्या हुआ था इस बैटल के अंदर। देख पाओगे लगभग 21 सिख सोल्जर थे और उन 21 सिख सोल्जर्स के जो लड़ाई हुई वो लगभग 10,000 अफगान से ये लड़ाई हुई और यहाँ पर 21 सिख सोल्जर्स ने एक तरीके से इनके ऊपर जीत भी हासिल करी। यहाँ पे आप देख पाओगे Indian Express का आर्टिकल है ये, यहाँ पे सारागढ़ी करके चर्चा हुई भी है। ये अच्छा, ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी हाल ही में 12 सितंबर निकला है, ठीक है।
तो जो 12 सितंबर है उसमें 124वीं 12 सितंबर को 124वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई बैटल ऑफ सारीगढ़ी की, ठीक है, एक तरीके से मार्क करी गई। 124वीं एनिवर्सरी थी बैटल ऑफ सारीगढ़ की, तो यहाँ पर सारीगढ़ी की, तो फिर इसी की वजह से यहाँ पर 124वीं एनिवर्सरी के अवसर पर इस आर्टिकल ये को न्यूज़ में कवर किया गया और इसी वजह से आपको पढ़ना भी है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस यूपीएससी बहुत सारे पूछता है, जैसे कि कहीं पर हंड्रेड एनिवर्सरी हो गई, फिफ्टियथ एनिवर्सरी हो गई या किसी एनिवर्सरी हो रही है किसी चीज़ की, तो उसके रिगार्डिंग पहले भी क्वेश्चंस बने हैं। तो यहाँ पर जो ये सारीगढ़ी का ये बैटल हुआ था, इसके अंदर अगर हम बात करें तो अफगान के साइड से लगभग 200 लोगों की जान गई, 600 लोग यहाँ पर घायल हुए इस बैटल के अंदर, बहुत कुछ देखने को मिला। अब हम लोग इस बैटल को शुरू से समझेंगे क्या हुआ था एग्जैक्टली। तो ये जो बैटल ऑफ सारीगढ़ी था, यहाँ पर आप कह सकते हो जो ये सारीगढ़ी है एग्जैक्टली ये क्या है, एक कम्युनिकेशन टावर है between the Fort Lockhart and Fort Gulistan. अब ये क्या है, सारीगढ़ी कहाँ पर ये जगह है, तो आप देख सकते हो ये इंडिया का मैप है, ठीक है। यहाँ पर इंडिया के मैप में आप देख पाओगे पहले पाकिस्तान भी यहाँ पर इंडिया के अंदर हुआ करता था, ठीक है। इंडिया का इंडिपेंडेंस से पहले यहाँ पर पाकिस्तान भी एक तरीके से पाकिस्तान इंडिया सब एक ही था, आपको मालूम होगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि इस वाले रीजन में तो आप कह सकते हो ये पूरा का पूरा ब्रिटिश इंडिया हुआ करता है, ब्रिटिशर्स के टाइम पर ये पूरा भारत था, इधर अफगानिस्तान था, अफगानिस्तान के ऊपर रशिया था, ठीक है। तो रशिया और अफगानिस्तान के बीच में यहाँ पर ये अफगानिस्तान, रशिया और इंडिया के बीच में अफगानिस्तान वाली जगह थी। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये एक तरीके से बफर जोन की तरह पर देखने को मिलता था। जो सारीगढ़ी वाली जगह है वो यहाँ पर आपको ये वाली देखने को मिल जाएगी जहाँ पर मैं ये पेन चला रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये वाली सारीगढ़ी वाली जगह यहाँ पर आपको एग्जैक्टली ये वाली देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये जो सारीगढ़ी है एक तरीके से टावर है और ये टावर मैंने बताया कम्युनिकेशन टावर है। कम्युनिकेशन टावर किस किस के बीच में है, एक है, एक तरफ है किला गिल्तिस्तान, फोर्ट गिल्तिस्तान, गिलिस्तान, उसके बाद यहाँ पर है फोर्ट लोकहार्ट, ठीक है। इनके बीच में यहाँ पर ये सारीगढ़ी था, ये भी एक तरीके से ये भी फोर्ट ही था आप कह सकते हो, और एक तरीके से आप कह सकते हो ये चौकी बनाई गई थी। अब ये चौकी क्यों बनाई गई थी, ये फोर्ट इसलिए बनाया गया था ताकि जो ये ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स क्या करें, अफगानिस्तान से लगभग अफगानिस्तान के ऊपर नज़र रख सकें, साथ ही साथ अफगानिस्तान के साथ साथ रशिया से कोई यहाँ पे आ तो नहीं रहा है, ठीक है, रशिया से कोई खतरा तो नहीं है, उसके उस उस चीज़ के ऊपर भी नज़र रख सकें, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर इस वाले रीजन के अंदर एक तरीके से ये तीन जगह पर ये चौकी बनाई गई थी, तो ब्रिटिशर्स के थ्रू ये बनाई गई थी। जब यहाँ पर आप कह सकते हो अफगानिस्तान के साथ यहाँ पर वॉर भी चलेगी ब्रिटिशर्स के साथ, ठीक है, एंग्लो अफगान जो वॉर चली थी तब उस समय अब दोनों के बीच में यहाँ पर युद्ध भी चल रहा था, ठीक है। तो ये तीन जगह बनाई गई थी। लेकिन उस समय क्या हुआ, अफगानिस्तान के अंदर एक तरीके से ट्राइब्स रहते थे, बहुत सारे ट्राइब्स रहते थे, उसमें से एक ट्राइब थी ओरक ओरकजाई ट्राइब, ठीक है। कौन सी थी, ओरकजाई ट्राइब। यहाँ पर ओरकजा ओरकजाई ट्राइब पाई जाती थी कहाँ पर, इस वाले एरिया के अंदर। तो ओरकजाई ट्राइब यहाँ पर नहीं चाहती थी कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो एक तरीके से यहाँ पर फोर्ट वगैरह बनाएं और यहाँ पर एक तरीके से निगरानी रखें, ठीक है, ये नहीं चाहते थे। तो ये तीन फोर्ट थे, आपको ध्यान रखना है। और तीनों फोर्ट मैंने आपको बताया, जो सारीगढ़ी वाला है ये एक तरीके से कम्युनिकेशन टावर था फोर्ट लोकहार्ट और फोर्ट गिल्तिस्तान गिलिस्तान के बारे में, गिल्तिस्तान के बीच में। यहाँ पर क्या होता था, तीनों जगह पर यहाँ पर ब्रिटिशर्स हो गए, ठीक है। अब क्या हुआ, ब्रिटिश इंडिया के लोग हो गए। अब क्या था यहाँ पर, ये लोग पूरी तरह से निगरानी रखते थे, ठीक है, पूरे एरिया पे निगरानी रखते थे। अब यहाँ पर अगर देखो उस समय कुछ कम्युनिकेशन वगैरह जैसी चीज़ें तो थी नहीं, मोबाइल फ़ोन वगैरह कुछ था नहीं उस समय। तो क्या होता था, अगर यहाँ पर कुछ दिक्कत क्रिएट हुई तो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जाती थी पहले, और फिर यहाँ से कोई आता था ये इन्फॉर्मेशन लाता था। मतलब जो सारी गढ़ी वाला एरिया है ये दोनों को कॉन्टैक्ट में रखता था, दोनों को यहाँ पर बीच में कम्युनिकेट करवाता रहता था। ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट था। तो जैसे मैंने बताया कौन सी ट्राइब थी, वो थी ओरकजाई ट्राइब। जो ओरकजाई ट्राइब थी ना, वो चाहती थी कि ये होने नहीं चाहिए तीनों जगह। तो ओरकजाई ट्राइब ने अपना दिमाग लगाया, दिमाग ये लगाया, उन्होंने ये सोचा कि जो ये फोर्ट गुलिस्तान है, अगर हम लोग इसको एक तरीके से इसको यहाँ पे कब्जाएंगे पहले, तो फिर क्या होगा, अगर इसको कब्जाएंगे तो ये दोनों आ जाएंगे इधर की साइड से लड़ने के लिए। अगर हम इसको कब्जाएंगे फोर्ट लोकहार्ट का तो इधर से ये लोग आ जाएंगे कब्जाने के लिए। तो क्या होगा, इनका दिमाग ये चला, ओरकजाई ने सोचा हम लोग पहले सारी घड़ी को ही कब्जाते हैं, सारी गढ़ी के ऊपर कब्जा करते हैं और यहाँ पर जो भी लोग हैं ब्रिटिश इंडिया के जो भी लोग हैं इनको हटाते हैं यहाँ से, इनको भगाते हैं। और जब यहाँ पर क्या होगा, जब इसके ऊपर कब्जा करेंगे तो ना ही इसको पता चलेगा ना ही इसको पता चलेगा, क्योंकि कम्युनिकेशन का काम करता था बीच में। तो क्या हुआ, 12 सितंबर की तारीख थी, ठीक है, जैसे मैंने बताया 12 सितंबर को अभी 124वीं एनिवर्सरी मनाई गई, तो 12 सितंबर की तारीख थी ये। कब एग्जैक्टली 12 सितंबर 1897 की बात है। तो 12 सितंबर 1897 में हुआ क्या एग्जैक्टली, ठीक है, तो यहाँ पर यह हम लोगों को देखने को मिला कि जो ओरकजाई ट्राइब थी, इन्होंने सोचा चलो हम इस पर एक तरीके से कब्जा करते हैं। तो सुबह 9 बजे यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर इन्होंने ये शुरू करा, इनके बीच में लड़ाई शुरू हुई और लगभग शाम 7 बजे तक, 7-8 घंटे तक ये बोला जाता है कि लड़ाई चली थी 7 से 8 घंटे तक। और यहाँ पर जो ये 21 सिख थे, उस समय क्या था हुआ करता था, उस समय यहाँ पर जिस दिन की बात है ये, उस दिन सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 21 सिख थे, ठीक है। और जो ये सिख लोग थे ना, ये कहीं आ, मतलब ब्रिटिश वाली जगह को ये ऐसा नहीं मानते थे कि हाँ ये ब्रिटिशर्स है, अंग्रेज की साइड से लड़ रहे हैं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि यहाँ पर ये जो सारी गढ़ी वाला एरिया है इसको बनाया गया था किसके द्वारा, जो महाराजा रंजीत सिंह जी थे इनके द्वारा। तो आप कह सकते हो कि इसको बाद में रिनेम किया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो जो यहाँ पर सिख थे लो, सिख लोग थे ना, वो वो ये मानते थे ये महाराजा रंजीत सिंह की जगह है और महाराजा रंजीत रंजीत सिंह जी के लिए हम कुछ भी करेंगे। तो यहाँ पर जो 21 सिख थे इन्होंने यहाँ पर लड़ाई करी। यहाँ से लगभग 10,000 अफगान यहाँ पर आए और 10,000 अफगान के बीच में आप कह सकते हो कि ये लोग एक तरीके से इन लोगों से भिड़े और ये 21 सोल्जर्स ने यहाँ पर इनको संभाले रखा और आप कह सकते हो इसमें से कितने सारे लोगों को मारा, लगभग यहाँ पर 600 इंजर्ड हुए और 200 लोग को जान से मारा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी। जो यहाँ पर पूरा का पूरा हेवली आउट नंबर सोल्जर्स थे, लगभग आप कह सकते हो ये ना जो भी रेजिमेंट था सिख का, ये 36वां सिख रेजिमेंट था। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 21 सोल्जर्स थे। आज के टाइम पर ये चौथा सिख इंडियन आर्मी के अंदर देखने को मिलेगा। और यही जो 21 सिख थे ये काफ़ी हद तक भारी पड़ गए थे किसके ऊपर, ये 10,000 अफगान के ऊपर, ठीक है। और ये उस समय जो ये सोल्जर्स का रेजिमेंट हुआ करता था ये लीड किया जाता था हवलदार ईशर सिंह जी के द्वारा। हवलदार ईशर सिंह कौन थे, तो यहाँ पर आप केसरी मूवी आपने देखी होगी, जो अक्षय कुमार हैं इन्होंने यहाँ पर इस इन्हीं का रोल प्ले किया था, ठीक है। तो जैसा मैंने बताया 600 लोग इंजर्ड हुए और लगभग मारा गया 200 लोगों को यहाँ पर मारा गया लास्ट ब्रेथ तक। आप कह सकते हो अपनी आखिरी सांसों तक यहाँ पर ये लड़ते रहे और ये बैटल इसी प्रकार से यहाँ पर देखने को मिली। उसके बाद जितने भी 21 सोल्जर्स थे इनको यहाँ पर आप कह सकते हो कि काफ़ी हद तक चर्चा हुई, इनको अवार्ड दिया गया, इंडियन ऑर्डर ऑफ मेरिट का ये अवार्ड दिया गया था, इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। तो ये सारी गाड़ी के बारे में आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा क्या है एग्जैक्टली। इनफैक्ट आज के टाइम पर क्या है ना, जो खाइबर स्काउट रेजिमेंट है पाकिस्तान आर्मी की, वो भी सैल्यूट करती है आ, सारी गढ़ी के जो मेमोरियल बने हुए हैं लो, फोर्ट लोकहार्ट के पास में, वहाँ पर उनको सैल्यूट किया जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये काफ़ी हद तक बहादुरी दिखाई गई थी, ये ब्रेवनेस की बात हो रही है, ठीक है, ब्रेवरी दिखाई गई थी यहाँ पर बहुत सारे सिख्स के द्वारा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा एनवायरनमेंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में। दुगोंग ये वाला जानवर देखने को मिलेगा, इसको सी काउ भी बोला जाता है, ठीक है, सी काउ बोला जाता है, प्लस एलिफेंट जैसा यहाँ पर कुछ इसका साइज वगैरह शेप वगैरह देखने को मिलेगा। एयर के आर्टिकल है फर्स्ट दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जो है भारत के अंदर बनने वाला है। तो इंडिया का पहला दुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व बनाया जाएगा तमिलनाडु के अंदर, जहां पर जो ये दुगोंग जानवर हैं इनको प्रोटेक्शन मिलेगी, क्योंकि आज के टाइम पर जो ये दुगोंग है ये आईयूसीएन के अंदर वल्नरेबल कैटेगरी से वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और हो सकता है यहाँ पर ये खतरे में हो, यहाँ पर आप कह सकते हो वल्नरेबल कैटेगरी आईयूसीएन स्टेटस की यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, और यहाँ पर ये कहीं ना कहीं खत्म ना हो जाए ये डुगोंग, इस वजह से इनको प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है और उसी कारणवश यहाँ पर ये रिजर्व बनाने की बात करी गई है। जो ये रिजर्व बनाया जाएगा तमिलनाडु के अंदर बनाया जाएगा, ध्यान रखना है। ये रिजर्व कितने एरिया में होगा, 500 किलोमीटर, मतलब 500 किलोमीटर के एरिया में होने वाला है। कहाँ पर, पाक बे में, ठीक है, पाक बे में यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। पाक बे कहाँ पर है ये आपको देखने को मिलेगा। ये इंडिया का नीचे की साइड मैप हो गया, इधर तमिलनाडु हो गया, इधर आपको श्रीलंका देखने को मिलेगा, और ये हो गया पाक बे, ठीक है, इस वाले एरिया की बात हो रही है। तो पाक बे क्या है, एक semi enclosed shallow water body आपको देखने को मिलेगी with a water depth of thirteen metres. Thirteen metres का यहाँ पे वाटर डेप्थ देखने को मिलेगा, जो कि अभी हम लोगों ने देखा, ठीक है। ये जो एरिया है यहाँ पर पाक बे है और इसी पाक बे को लेकर यहीं पर कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में डिस्कशन किया गया। नाउ ये जो कंजर्वेशन रिजर्व है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में आपको देखने को मिलेगा, तमिलनाडु के कोस्ट के पास में ही। दुगोंग क्या है, दुगोंग को हम लोग सी काउ भी बोलते हैं, ठीक है, समुद्री गाय भी बोल सकते हो, और ये स्टेट एनिमल है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का। तो दुगोंग अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का स्टेट एनिमल है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। इंडेंजर्ड मैरीन स्पीशी है और आप कह सकते हो कि इसको आज के टाइम पर प्रोटेक्शन की भी ज़रूरत है, इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर, वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर ये देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर एक तरीके से इंडेंजर्ड मैरीन स्पीशी है, इसको बोला गया तो खतरे में ये देखने को मिलेगी। प्लस यहाँ पर एक हर्बीवोरस एनिमल मैमल है ये, हर्बीवोरस मतलब ये मांसाहारी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये घास फूस वगैरह खाने वाला है, जो सी ग्रास है उसको यहाँ पर ज़्यादातर खाता है, उसके ऊपर डिपेंडेंट रहता है। स्ट्रिक्टली मैरीन है और एक तरीके से जो ये दुगोंग है ये तीन मीटर लंबा होता है और उसका जो वेट है वो 400 किलोग्राम के आसपास का वेट होता है। दुगोंग एक तरीके से आप कह सकते हो इसका जो हेड है वो चौड़ा सा देखने को मिलेगा, प्लस कुछ ना कुछ जो इसका स्ट्रक्चर है ना वो हाथी से मिलता जुलता नजर आता है। कहोगे हाथी से मिलता जुलता नजर आता है, बिल्कुल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये दुगोंग है। तो यहाँ पर क्या है, एलिफेंट से कुछ मिलता जुलता यहाँ पर ये दुगोंग नजर आता है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे इस पिक्चर के अंदर। तो उसके बाद यहाँ पर डॉल्फिन वगैरह से काफ़ी अलग है, जो ये सी काउ होते हैं इनके पास टू नॉस्ट्रल्स होती हैं, ये हम लोग को देखने को मिलता है। उसके बाद ये गल जो कि अभी हमने देखा पाल्क बे के, पाक बे के अलावा अंडमान निकोबार आइलैंड पर पाया जाता है, गल्फ ऑफ कच्छ पे पाया जाता है, गल्फ ऑफ मन्नार पे भी ये एक तरीके से सी काउ है या फिर जो दुगोंग है ये देखने को मिलता है। ओके, तो आज के टाइम पर दुगोंग को प्रोटेक्शन देने के लिए काफ़ी सारे हम लोग काम भी कर रहे हैं। स्टेप्स क्या उठा रहे हैं, तो फरवरी 2020 के अंदर इंडिया ने तेरहवां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ को एक तरीके से होस्ट किया था, जहां पे मेन फोकस रखा गया कि जो कन्वेंशन है conservation of migratory species of wild animals, उसके ऊपर फोकस किया जा सके, जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनको प्रोटेक्शन दी जा सके। उसके बाद हमारी सरकार ने यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो भी कहीं ना कहीं इस कन्वेंशन का एक पार्ट बनी और इसको साइन किया 1983 से। यहाँ पर हम लोग पार्ट है और हम लोग आज के टाइम पर बहुत सारे एनिमल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे हैं। उसके अंदर यहाँ पर टर्टल्स हो गए, दुगोंग हो गए, रैप्टर्स भी हो गए, इनको हम लोग प्रोटेक्शन देते हुए नजर आ रहे हैं। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल सोशल इश्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और सोशल इश्यूज जीएस पेपर वन के अंदर आता है। यहाँ पे बात हो रही है स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण के बारे में। आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि आप देख पाओगे पीआईबी का आर्टिकल है और पीआईबी इंपॉर्टेंट सोर्स है। यहाँ पर क्या हुआ है, जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति मिनिस्ट्री है इन्होंने यहाँ पर ई लॉन्च किया है सर्वेक्षण, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण का। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 इसको लॉन्च किया गया under the Swachh Bharat mission Gramin phase two. तो फेज टू के अंदर यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया है, आपको ध्यान रखना है। और जो मेन फोकस है, देखो यहाँ पर इस पूरे के पूरा जो इवेंट हुआ है इसको ऑर्गेनाइज किसने किया है, तो वो है department of drinking water and sanitation. आपको नाम से समझ में आ रहा होगा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण, तो जो गाँव वाले एरिया है वहां पर स्वच्छता को प्रमोट करने का डिस्कशन किया गया। जो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण ट्वेंटी ट्वेंटी वन है, यहाँ पर मेन फोकस यह है कंट्री के अंदर जो ओपन डेफिकेशन फ्री एरिया है उसको हम लोग यहाँ पर एक्सेलरेट कर सकें। जो हमारा इनिशिएटिव है, हम लोग पूरे एरिया को देखो खुले में शौच ना हो बिल्कुल भी, ये हमारा फोकस है। इससे बहुत ज़्यादा बीमारियां वगैरह बढ़ती हुई नजर आती हैं, तो ओपन डेफिकेशन फ्री एरिया हम लोगों को बनाना है पूरी तरह से। जो भी सॉलिड लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट है, इन एक्टिविटीज़ को गाँवों के अंदर रोकना है, इसी को लेकर यहाँ पे फोकस किया गया इस स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण के अंदर। और ये जो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण है इसके दो ओकेजन्स पहले भी हो चुके हैं, साल दो हज़ार अट्ठारह में, साल दो हज़ार उन्नीस में, अब साल दो हज़ार इक्कीस के अंदर आपको ये भी देखने को मिलेगा। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण के अंदर बहुत सारे विलेजेस यहाँ पर इसके पार्ट हैं, आपको नंबर याद रखने की जरूरत नहीं है। तो मेन फोकस करा जा रहा है कि वहाँ पर ओपन डेफिकेशन फ्री एरिया को बनाया जा सके। और विलेजेस वगैरह कितने हैं यहाँ पर आप नंबरिंग वगैरह देख सकते हो, जो कि हमारे काम का नहीं है, जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया। ओके, नाउ बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पे चर्चा हो रही है मैं भी डिजिटल 3.0 की। मैं भी डिजिटल 3.0 क्या है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो एक व्यक्ति है, इन्होंने स्टॉल लगा रखा है, पेटीएम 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 यहाँ पर रखा हुआ है, जाकर पेटीएम करो, ठीक है। तो इस मुद्दा क्या है यहाँ पे हम लोग समझेंगे। न्यूज़ में क्यों है, पीआईबी का आर्टिकल है, जो ministry of housing and urban affair है, इन्होंने कोलेबरेट किया किसके साथ, ministry of electronics information technology के साथ यहाँ पे कोलेबरेट किया। कोलेबरेट करने के साथ यहाँ पे लॉन्च करा है मैं भी डिजिटल 3.0।
अब जो ये 3.0 होने वाला है, यहाँ पर फोकस किया जाएगा जो स्ट्रीट वेंडर्स है, जो यहाँ पर गलियों में ठेला लगा रहे हैं, जो भी ठेला लगाकर फल लगा के यहाँ पर कमा रहे हैं, इनको यहाँ पर एक तरीके से ये सुविधा दी जा सके और ये भी जो है डिजिटल ट्रांजैक्शन कर सकें, उसको लेकर इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए। जो भारत पे हो गया, एम एस वाइप हो गया, फ़ोन पे, पेटीएम, एसवेयर, ये सब यहाँ पर इसी के अंदर पार्टिसिपेट किया। यहाँ पर क्या करेंगे ये लोग अपना U P I I D, Q R code जो होता है ये प्रोवाइड करवाएंगे और एक तरीके से यहाँ पर डिजिटल ट्रेनिंग देंगे इन सारे स्ट्रीट वेंडर्स को, ताकि यहाँ पर ये लोग इस डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल कर सकें। और इस क्यूआर कोड को रखेंगे तो यहाँ पर एक तरीके से इससे क्या होगा, जो डिजिटल ट्रांजैक्शन है वो हमारी कंट्री के अंदर प्रमोट होता हुआ नजर आएगा। ठीक है, एक तरीके से आप कह सकते हो इन लोगों को हैंड ओवर किया जाएगा, जो ये क्यूआर कोड होता है वो हैंड ओवर किया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी कि किस प्रकार से यहाँ पर रिसीव करना है, पेमेंट करना है, ट्रांजैक्शन करना है। ठीक है, तो यहाँ पर इससे क्या होगा, डिजिटलाइज, हम लोग अपने डिजिटल इंडिया के ऊपर पूरी तरह से फोकस कर पाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा जो ट्रांजैक्शन है वो हम लोग को डिजिटलाइज वे में देखने को मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और इकोनॉमी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है कंटेनर शॉर्टेज के बारे में। कंटेनर क्या होते हैं, तो कंटेनर जब आप पोर्ट पे जाओगे तो इस प्रकार के कंटेनर देखने को मिलते हैं। अगर आप लोगों को एक कंट्री से दूसरे कंट्री में सामान भेजना है तो कैसे भेजोगे, क्या खुला ऐसे छोड़ के भेज दोगे? बिल्कुल नहीं, कंटेनर के अंदर ये सामान डाल के भेजा जाता है। तो कंटेनर का आज के टाइम पर हो चुका है शॉर्टेज। Indian Express का आर्टिकल है, कंटेनर का शॉर्टेज हो चुका है और इसका impact international trade plus India के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। रीजंस क्या है, देखो आज के टाइम पर जो शिपिंग वेसल है वो काफ़ी हद तक कम देखने को मिलेंगे। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से ये सब कुछ कम मात्रा में चीज़ें, एक्टिविटीज़ कम मात्रा में हो रही हैं। अचानक से मार्केट खुला तो यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी नहीं हो पा रही है कि तेज़ी से यहाँ पर कंटेनर को पूरा कर पाए। उसके बाद बहुत सारे एरिया के अंदर क्या है, लंबे समय तक शिप्स खड़े रहते हैं, बहुत सारे एयरपोर्ट्स के अंदर बहुत सारे शिप्स देखने को मिलेंगे, वहाँ पर कंटेनर रखा हुआ है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर आप कह सकते हो ये कंटेनर की शॉर्टेज पड़ रही है दूसरी जगह पर, तो इसके ऊपर फोकस रखा गया। नाउ इससे क्या हो रहा है, आज के टाइम पर दुनिया भर में बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है। जो ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी है, देखो यहाँ पर इसके ऊपर काफ़ी हद तक डेफिनेटली इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि आज के टाइम पर क्या हो रहा है ना, कंटेनर शॉर्टेज की वजह से जो चार्जेस हैं, फ्रेट चार्जेस जो इधर उधर ले जाने के चार्जेस होते हैं वो भी इंक्रीज होते हुए नजर आ रहे हैं। प्लस इंडिया के ऊपर इंपैक्ट क्या पड़ रहा है, इंडिया के जो एक्सपोर्टर हैं वो आज के टाइम पर वो डिले फेस कर रहे हैं, बहुत देरी हो जा रही है। जब ऑर्डर आ रहा है तो देख पाओगे ऑर्डर फेल हो जाएगा ऐसे तो, क्योंकि ऑर्डर किसी कंट्री ने दिया है, अब यहाँ पर हमें ऑर्डर को कंप्लीट करना है तो उसको टाइम टू टाइम देना पड़ेगा, अदरवाइज ऑर्डर फेल हो जाएगा, वरना वो दूसरी दूसरी से जाकर ऑर्डर लेगा। तो इससे यहाँ पर इंडिया को काफ़ी हद तक दिक्कत देखने को मिल रही है। इंडिया जो है अपने गुड्स को एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, एक्सपोर्ट करने में बहुत ज़्यादा देरी हो रही है, तो ये फोकस सॉरी ये दिक्कत देखने को मिली मिल रही है इंडिया के ऊपर। अब इंडिया ने यहाँ पर क्या स्टेप लिया है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा स्टेप ये लिया गया, जो Central Board of Indirect Tax and Custom है, इन्होंने अपने ऑफिसर्स को डायरेक्ट डायरेक्ट किया, अपने ऑफिसर से बोला कि जो भी सामान आ रहा है कंटेनर्स के अंदर या जो भी सामान है कंटेनर्स में, फटाफट यहाँ पर उसको कंटेनर्स का जो सामान है सामान निकालो और फटाफट कंटेनर्स को भेजो, ठीक है, कंटेनर्स को अपनी जगह पर पहुंचाओ ताकि जो है कंटेनर का शॉर्टेज कम से कम हो जाए। और ऐसे यहाँ पर दूसरी कंट्री भी फोकस आज के टाइम पर रख रही हैं ताकि इन कंटेनर शॉर्टेज को कम से कम किया जा सके, अदरवाइज नहीं तो इकोनॉमी हमारी काफ़ी हद तक एक तरीके से इकोनॉमी के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा, इनफैक्ट ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा।
तो गाइज आई होप आप लोगों को सभी आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। नाउ इसी के साथ हम लोग करते हैं अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।